अप्पमादवग कथा और गाथा नमबर 26 और 27 26 और 27 की जो गाथाएं हैं उनकी कथा एक ही है इस कहानी का जो नाम है इस स्टोरी का जो नाम है वो है बाल, नखत, घोस इसको अगर संस्कायद भासा में बोलेंगे तो बाल, नक्षत्र, घोश इसका मतलब है बाल माने जो पाली में होता है बाल माने होता है जो छोटी बुद्धी का या मूर्ख होता है या कुबुद्धी का होता है या जो इग्नोर होता है जिसको कुछ पता नहीं होता जो ऐसी हरकत है करता है उसको पाली भासा में बाल बोलते हैं बेसिकली मुर्ख को बाल बोलते हैं और बाद में इसको बालक बोलने लगे या बालक बुद्धी कहने लगे नखत्त का जो मतलब है यहां या नक्षत्र का जो मतलब है जो constellation होता है आपने देखा होगा जो आस्मान में जो तारे होते हैं उनका एक गुरूप होता है उसको नक्षत्र बोलते हैं या नक्षत्र बोलते हैं पाली के अंदर constellation बोलते हैं तो ये हर महिने में मुद्राओं के साथ में क्योंकि जो प्रत्वी है वो सूरे के चारों तरफ घूमती रहती है और हम जहां पर होते हैं हमें वहां के तारे दिखाई देते हैं तो साल में हर दिन तारों का जो गुरूप है वो बदलता रहता है और जो धुरूप तारा है जो पोलर स्टार है वो नहीं बदलता क्योंकि वो पोल पे होता है बाकी तारे बदलते रहते हैं घोस का मतलब है घोशना या कहना या एक तरह से जो मुनादी होती है जो गाउन में धुड़ोरा पिटता है उसको बोलते हैं घोस तो बाल नखत घोस ये कहानी ये कथा इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस कथा में हेला और होली दुलेंडी या बसंत का उसब छिपा हुआ है होता यह है कि साथ दिन तक उसब चलता है इसको कीडा भी बोलते हैं नखत कीडा बाल नखत कीडा या बाल नक्षत कीडा ये पाली भासा के अंदर आपको मिलेगा जहां आप इसको देखेंगे कि ये उससब का नाम है बाल नक्षत कीडा या बाल नक्षत केल या क्रीडा साथ दिन तक लगातार जैसे ही नक्षत राते हैं एक खास नक्षत राते हैं फागुन के महिने में और साथ दिन की घोश्टा होती है साथ दिन तक जो वहां के कम एज वाले जो यूवा हैं जिनको हम नोजवान बोलते हैं, नवी उबग बोलते हैं या एडोल सेंट बोलते हैं जो अभी अभी जेस्ट बच्चे से बड़े होने के तरफ आगे बड़े हैं और बड़े अभी हुए नहीं हैं जिसको हम टीन एज भी बोलते हैं यानि 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 टीन एज भी जिसको बोलते हैं ऐसे जो यूवक और यूप्तियां हैं उनमें एक प्रमाद की, एक अलड़पन की और एक उधम मचाने की, एक खुर्दंग मचाने की भावना बढ़नी शुरू हो जाती है प्राकर्टिक रूप से, ये उत्सव और ये जो कीड़ा है ये उनी के लिए खास्तोर से बुद्ध के पहले समय से चला रहा है, यानि हेला सब्द होता है जो एरोटिक एक्टिवटीज होती है, जो छेट शाड़ा वाली जो या जो मदमस्त वाली जो अवस्थाएं होती है या एक्टिवटीज होती है या किरियाएं होती है उस तरह से वो एक दूसरे को छेड़ते हैं, दुलेंडी भी बोलते हैं, दुलेंड तक चला तो जब नक्षत्र बदले और साथ दिन तक ये अनाउस्मेंट हुआ तो जो एप्रमादी लोग थे यानि जो अच्छे लोग थे जो प्रमाद में नहीं आते जिनकी उमर जएदा थी उन्होंने भिक्कों से भग्नवान बुद्ध से सुगत से ये कहा कि आप अब बिहार से बाहर मत निकलना भिक्खा के लिए आप गाउं में मत आना हम साथ दिन तक आपको भिक्का वहीं पहुँचाते रहेंगे क्योंकि ये जो गोशना है बाल नखत कीडा की जो गोशना है ये हो चुकी है और एक दूसरे पर पानी, एक दूसरे पर धूल, एक दूसरे के उपर छीटा कसी होगी, हुरदंग बचेगा और नशा पता भी होगा, तो ऐसे में आप ना निकलें, कुछ हानी आपको हो सकती है और जितने एक परमादी लोग थे, जो अच्छे लोग थे, वो भी अपने आपको साथ दिनों तक घर में बंद कर लेते हैं और भिक्कों को खाना वहीं पहुँचाया जाता है साथ दिन का जब ये घोशना खतम हो जाती है, तो ये जो फेस्टिवल है, या उससव है, या ये कीड़ा है, ये खतम हो जाती है, उसके बाद शप्शान्त हो जाता है तब भगवान बुद्ध अपने भिक्कु संग के साथ में गाओं में आते हैं, और वहाँ आके वो जो चारिका करते हैं, पिंचारिका, वहाँ लोग उनको पिंदान करते हैं, जब पिंदान देते हैं, तो पिंदान के बदले में उनको वहाँ पुन्यमोदन याने के भी देनी होती है, वो सिख्खा जो वहां देते हैं, उस सिख्खा के फलसुरूप, वहां पर उन्होंने ये गाथा नंबर 26 और 27 कहीं है, ये 26 और 27 गाथा इसलिए important है, क्योंकि ये हेला का जो festival है, जिसको होली बोलते हैं, जिसमें जो चने आते हैं, चने को भून के खाते हैं उनको भी हिला बोलते हैं, ये festival उस से पहले से भी चला रहा है, इसलिए ये गाथाएं और ये गाथाएं बहुत ज़्यादा important है, अप माधबकी 26 और 27 नंबर, गाथा इस प्रिकार है, गाथा नंबर 2.6 या 26 पमाद मनु युन्जती, बाला दुम्मे धिनो जना, अप माधयच मेधावी, धनंग सेठंग वे रखती, पमाद मनु युन्जती, पमाद मनु युन्जती का मतलब है, पमाद, मन, मनु का मतलब है मन और युन्जती का मतलब है, जो लगा रहता है या जो उसमें जोडता ह ये युज से बना हुए शब्द है, युजती माने जोड़ता है और युज माने जोड़ना तो मन जो पमाद में लगाए रखता है या पमाद में जोड़ता है बाला दुम मेधिनो चना बाला का मतलब है मूर्ख दुम मेधिनो का मतलब है एक होताएक शब्द मेध मेधा माने होता है बुद्धी बान और अगर अच्छी बुद्धी का हो तो उसको बोलते हैं सु मेधा यहां खराब उद्धी का पाली में कुकी जेगे दू लगाते हैं तो यह हो गया दू मेधा और दू मेधा बोलते हैं इसको यहां पाली में और दू मेधिनों का मतलब है खराब उद्धी वाला जना का मतलब है व्यक्ति इसका मतलब यह हो गया लाइन का पमाद मन युण्यती बाला दुम्मे धिनो जना यानि जो अपने मन को पमाद में लगाता है ऐसा मूर्ख और ऐसा व्यक्ति जिसकी बुद्धी खराब है अप मादयच मेधावी धनंग सेठंग वै रखती अप मादयच का मतब है कि अपने ए प्रमाद के लिए मेधावी का मतलब है बहुत महंती और बहुत बुद्धी वाला धनंग सेठंग धनंग सेठंग का मतलब है धन धनंग का मतलब है स्रेश्ट और अच्छा वै का मतलब यहाँ होता है जैसे या ही जैसा रखती का मतलब है रख्षा करता है यानि ऐसा व्यक्ति अपने एप्रमाद की अपना जो उसने दोर्थ कमाई है प्रमाद वाली उसकी रक्षा ऐसे करता है जैसे कोई अपने स्ट्रेश्ट धर्कि करता है ये गाथा भगनवान गुद्ध ने उस समय कही। इसका जो श्राल सब्द है वो इस प्रिकार है कि जो प्रमादी व्यक्ति हैं जो प्रमादी नौजवान और यूबन गूंख आते कोई जद्थी पे यूक्ते है वह सारे के सारे लोग वहाँ पर्रमाद रहके और अपनी हाम कर रहे थे जो साद न्म गूसे एक दूसरे के उपर राग और द्वेस बिखेरा राग द्वेस उसनों ने खीचा और जो कुगुद्धी का और जो ऐसा व्यक्ति होता है जिसमें पमाद ही पमाद होता है या जो मूर होता है वो सारे काम ये करते हैं मगर जो व्यक्ति मेधावी होता है यानि जो व्यक्ति बुद्धिमान होता है वह अपने एप्रमाद का यानि कि जो उसने जीवन में महत करके कमाया है एप्रमाद उसकी रक्षा अपने धर्की तरे सर्शीर धंकी तरे करता है जो समझदार व्यक्ति होता है ये इस गाथा का स मा का मतलब है don't यानि कि मत करो यानि कि आदे सात्मक है यानि कि ऐसा मत करो मन को पमाद से मत जोड़ो या जोड़ना चाहिए यानि कि मन को पमाद से नहीं जोड़ना चाहिए मा काम रती सनत्वन नाही यानि मत करो क्या काम और रती काम और रती का संथद्ब का माने है संथद्ब माने संसर्ग करना या sexual intercourse करना या उसमें रत रहना या इसको आप कह सकते हैं समागम करना या intimacy तो पहली लाईन का मतदब हुआ कि मन को पमाद में नहीं लगाना चाहिए और काम और रत के अंदर भी नहीं रहना चाहिए रत नहीं रहना चाहिए संसर्ग नहीं करना चाहिए अप मत्तो ही जायंतो अप मत्तो ही जायंतो ही का मतलब या वास्तव में निश्चित और जायंतो माने है जो ध्यान को लगाता है अप मत्तो माने जो अपमत है जो प्रमत नहीं है जो प्रमाद में नहीं है यानि कि जो प्रमादी है एप्रमादी लोग है वो वास्तम में ध्यान लगाते हैं पपोती विपुलंग सुकंग पपोती का मतलब है प्राप्त करता है विपुलंग का मतलब है अपार और सुखंग का मदलब है सुख इसका मदलब जो ए प्रमादी जो व्यक्ति हैं जो वास्ता में ध्यान लगाते हैं उनको प्राप्त होता है अपार सुख ये गाथा नंबर 27 है इसकी देशना इस प्रिकार है भग्नमान बुद्ध जब गाउं आते हैं जो गाउं आके वो बताते हैं कि जो ए प्रमादी व्यक्ति होते हैं अगर वो उध्यान लगाते हैं तो उनको अपार सुख अपार शांती उनको मिलती है प्राप्त होती है इसलिए प्रमाद में मन को मत लगाईए और नहीं काम में और रत में रती में अपने आपको जोड़िए ना ही इससे संसर कीजिए इससे बचिए ये इसपश्ट जो देशना है ये प्रमाद एप्रमाद की खास्तोर से 2726 नमर की गाथा के लिए हैं धन्यवाद कि अबालिय है कि गतने आपको जामने र banan am कि बाला उन्यवाल जोगनारे कि अहकी में हैं कीजिए चाश्ट सेंस चाह मंठिया है के लिए प्रत करते हैं करता शजिए आठके में将 और सराश में धन्यवाल सेना है कि आए हैं प्र stripesट के हैं अबगया है उन्हात्यों है